Hello D.El.Ed second semester students Hindi में हम लोग चैप्टर फोर पढ़ रहे थे, स्वतंत्र अभिव्यक्ति। स्वतंत्र अभिव्यक्ति के अंतर्गत स्वतंत्र अभिव्यक्ति को हम बच्चों में किस प्रकार से विकसित कर सकते हैं, गतिविधियों के माध्यम से इसे हम समझ रहे थे। तो विभिन्न प्रकार की गतिविधियों के अंतर्गत पाँच तरह की गतिविधियों के बारे में हम पिछली क्लास में पढ़ चुके थे। आज हम उसी के आगे से स्टार्ट करते हैं। गतिविधि या तरीका नंबर छः। बच्चों के लिए इस गतिविधि का किस प्रकार से प्रयोग करते हैं, आइए हम लोग समझते हैं। प्रशिक्षक बच्चों के समक्ष कुछ परिस्थितियाँ रख दे और उनसे कहे कि अपनी कल्पना के आधार पर उनसे संबंधित वाक्य बोले अथवा लिखे। बच्चों के समक्ष ऐसी परिस्थितियाँ रखी जा सकती हैं। उदाहरण स्वरूप कुछ दी हुई हैं। इसमें क्या करना है? इसमें प्रशिक्षुओं को यानी आप लोगों को बच्चों के सामने कुछ परिस्थितियाँ रख देनी है और <clears throat> उस परिस्थितियों के अनुसार वाक्य के रूप में परिस्थितियाँ रखनी है और बच्चों को निर्देश देना है कि इन परिस्थितियों के आधार पर आप कुछ लेख लिखिए। जैसे उदाहरण स्वरूप दिया हुआ है, यदि तुम अपनी कक्षा के कप्तान होते तो ये अधूरा सेंटेंस लिख करके या बच्चों के सामने उनको बोल करके और इसको पूरा करने के लिए या इसके आगे लिखने के लिए बच्चों को प्रेरित करेंगे, उनको कहेंगे। या जैसे कुछ और उदाहरण दिए हुए हैं, यदि तुम अपने गाँव के प्रधान होते तो, यदि तुम अपने घर के मुखिया होते तो, यदि तुम्हें कोई जादू की छड़ी मिल जाए तो, यदि तुम वृक्ष होते तो, यदि तुम चिड़िया होते तो, इस तरह के कुछ काल्पनिक बातें भी, काल्पनिक वाक्य भी रखे जा सकते हैं। इससे बच्चों की कल्पना शक्ति जो है वो जागृत होती है और कहीं ना कहीं उनके अंदर स्वतंत्र अभिव्यक्ति की क्षमता भी विकसित होती है। अगली गतिविधि है, प्रशिक्षु कक्षा के बच्चों को चार समूहों में विभाजित कर पहले समूह को सामाजिक कार्यकर्ता, दूसरे समूह को राजनेता, तीसरे समूह को फिल्मकार और चौथे समूह को साहित्यकार या शिक्षक का साक्षात्कार लेने हेतु तथा उनके जीवन से जुड़े महत्वपूर्ण पक्षों, उपलब्धियों एवं उनके सामाजिक संदेशों को जानने के लिए प्रश्न बनाने होंगे। मतलब ये जो कुछ कैरेक्टर्स दिए हुए हैं, इन कैरेक्टर्स का साक्षात्कार लेने के लिए बच्चों को कुछ प्रश्न बनाने होंगे। तो इस गतिविधि में बस बच्चों को साक्षात्कार हेतु प्रश्न तैयार करने के लिए प्रेरित करेंगे। प्रश्न तैयार करने में बच्चों को कुछ ना कुछ अगर समस्याएँ आती हैं तो उन समस्याओं को दूर करने का प्रयास प्रशिक्षु द्वारा किया जाएगा, बच्चों की सहायता की जाएगी। इसके अतिरिक्त बच्चों को दो समूह में बैठाकर एक दूसरे से प्रश्न पूछने के लिए प्रेरित करेंगे। जैसे अलग अलग समूह बनाए हैं तो उनको आपस में एक दूसरे से जो है प्रश्न जो बच्चे बनाएँगे वो एक दूसरे से समूह के आधार पर उनको प्रश्न पूछने के लिए कहेंगे, उन्हें प्रेरित करेंगे। और यहाँ पर देखते हैं कि बच्चों को अगर प्रश्न पूछते समय कुछ परेशानियाँ या कठिनाइयों का अनुभव हो रहा है तो प्रशिक्षु उन, उन्हें जो है इस गतिविधि में उनकी सहायता करेंगे, प्रश्न पूछने में उन, उनकी सहायता करेंगे या उनको सिखाएँगे। इसके बाद है तरीका या गतिविधि नंबर आठ, शब्द देकर वाक्य निर्माण कराना बच्चों से। तो इस प्रकार से इस गतिविधि के अंतर्गत प्रशिक्षु बच्चों को कुछ शब्द दे देते हैं और बच्चों से कहते हैं कि इन शब्दों के आधार पर आप वाक्य बनाइए। जैसे शब्द कौन-कौन से हो सकते हैं? पुस्तक शब्द दिया जा सकता है, सरस्वती की तस्वीर, पहाड़ा या कोई भी इस तरह के शब्द बच्चों को दिए जा सकते हैं और उनसे उन शब्दों के आधार पर वाक्य बनाने के लिए उनसे कहा जा सकता है, उन्हें प्रेरित किया जा सकता है। इसके बाद है <clears throat> गतिविधि नंबर नौ। इस गतिविधि के अंतर्गत प्रशिक्षु बच्चों को कुछ संकेत देकर कहानी लिखने को प्रोत्साहित करते हैं। जैसे कोई संकेत दे देंगे और उनसे कहेंगे कि इसके आधार पर आप कहानी लिखिए। जैसे एक तालाब में लोमड़ी और बकरी का एक साथ पानी पीना, या कोई भी इस तरह की काल्पनिक गतिविधि बच्चों को दी जा सकती है और बच्चों को उसके आधार पर उन्हें कहानी लिखने के लिए प्रेरित कर सकते हैं, उनको कहानी लिखने के लिए बोल सकते हैं। इस आधार पर बच्चों की अभिव्यक्ति जो है वो विकसित होती है। इसके बाद ये कुछ गतिविधियाँ थीं जिन गतिविधियों के माध्यम से हम बच्चों में स्वतंत्र अभिव्यक्ति विकसित कर सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे तरीके हो सकते हैं जिनके माध्यम से बच्चों में स्वतंत्र अभिव्यक्ति विकसित हो सकती है और स्वतंत्र अभिविकसित स्वतंत्र अभिव्यक्ति विकसित होने से बच्चों का मानसिक विकास बहुत बेहतर ढंग से उनका विकसित होता है। बच्चों में आत्मविश्वास बढ़ता है। बच्चों में सीखने के प्रति रुचि बढ़ती है। उनका भाषाई कौशल निखरता है। बच्चे किसी भी बिंदु के आधार पर अपनी बात रखने में सक्षम हो सकते हैं। बच्चे कुशल वक्ता, लेखक और रचनाकार बन सकते हैं। उनका सृजनात्मक पक्ष मजबूत होता है। तो इस प्रकार से स्वतंत्र अभिव्यक्ति के माध्यम से ये कुछ बिंदु हैं, कुछ क्षमताएँ हैं, कुछ मानसिक विकास हैं जिनके आधार पर बच्चों का विकास होता है, उनके अंदर ये सारी चीज़ें डेवलप होती हैं।
तो छात्रों, ये चैप्टर जो है यहाँ पर कंप्लीट होता है और अगला चैप्टर जो है हम स्टार्ट करते हैं। <clears throat> इसका नाम है स्तरानुकूल गद्य पद्य में शब्दों, वाक्यांशों, विराम चिन्हों एवं समान ध्वनियों को समझना। तो इसके उद्देश्य क्या हैं? इसके उद्देश्य हैं कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं उद्देश्य के आधार पर, जैसे बच्चों में भाषा की समझ विकसित करना, गद्य और पद्य में अंतर कर पाना। तो इस चैप्टर को पढ़ने से और इस चैप्टर के माध्यम से हम बच्चों में इन उद्देश्यों की पूर्ति कर सकते हैं। गद्य एवं पद्य में आए शब्दों, वाक्यांशों को समझते हुए पढ़ना, शुद्ध उच्चारण, उचित आरोह अवरोह एवं विराम चिन्हों को ध्यान में रखते हुए पढ़ना, समान ध्वनि वाले शब्दों को समझना। तो इन उद्देश्यों की पूर्ति हमें पूरी होते हुए यहाँ पर दिखाई देगी। इसमें सहायक सामग्री हम लोग कौन-कौन सी इस्तेमाल कर सकते हैं? कक्षा के सामान्य उपकरण, चित्र कार्ड, शब्द कार्ड, वाक्य पट्टियाँ, छोटी-छोटी पट्टिकाओं पर लिखे गद्य एवं पद्य के पाठ, चार्ट, मॉडल, आदर्श वीडियो, इस तरह के कुछ चीज़ें यहाँ पर हम लोग सहायक सामग्री के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। इसका तरीका क्या है, किस प्रकार से हम इसे प्रयोग में लाते हैं? परस्पर बातचीत करके किसी कविता या गद्य खंड का उचित आरोह अवरोह एवं उचित विराम का पालन करते हुए सस्वर आदर्श वाचन करके गद्य एवं पद्यों को बच्चों द्वारा अनुकरण एकल वाचन कराकर, कुछ कविता एवं गद्य भाग का ऑडियो वीडियो दिखाकर, आदर्श दृष्टांत उपस्थित कराकर। तो इस प्रकार से हम बच्चों में ये चीज़ें डेवलप कर सकते हैं इस तरीके को अपनाकर। तो छात्रों, इस कक्षा को हम यहाँ पर समाप्त करते हैं, कंप्लीट करते हैं और इसी चैप्टर को हम आगे बढ़ाएंगे, चैप्टर नंबर फाइव। तब तक के लिए धन्यवाद।